हेलो किसान भाईयों और बहनों कृषी ग्यान चैनल की एक नई कड़ी में आपका स्वागत है किसान भाईयों और बहनों मिट्टी में जैविक कार्बन मिलाना उसे स्वस्थ और अधिक उपजाओ बनाने के लिए एक विशेश उपचार देने जैसा है मिठी में जैविक या काबनिक कार्बन आप कैसे डाल सकते हैं, किसान भाईयों और बहनों आईये जान लेते हैं खाद, आप रसोई के स्क्रैप फलों के छिलके, सबजीयों के बचे हुए टुकड़े, याड के कच्रिक पत्या, धास की कतरने जैसी चीजों को इकठा करके खाद बना सकते हैं इन्हें एक धेर या दिब्बे में एक साथ मिलाएं और प्रकृती को अपना जादू दिखाने दे कुछ महीनों में आपके पास पोशक तत्वों से भरपूर खाद होगी जिसे आप स्वादिष्ट नाश्टे की तरह अपनी मित्टी में मिला सकते हैं मल्च गीली घास को अपनी मित्टी के लिए एक आराम दायक कंबल के रूप में सोचें आप अपने पोधों के चारों और मित्टी के उपर लकड़ी के तुकड़े, पौाल या कटी हुई पत्तियां जैसी चीजे फैला सकते हैं जैसे ही यह गीली घास तूटती है, यह मित्टी में जैविक कारबन जोडती है Cover Crops कुछ पोधे, जैसे तिपत्या घास या कुछ घास मित्टी में जैविक कारबन जोडने में बहुत अच्छे होते हैं आप उन्हें अपने बगीचे में लगा सकते हैं और फिर बाद में उन्हें मिट्टी में मिला कर उसे सम्रिध बना सकते हैं पश्यू खाद जैसे गाय या मुर्गी का मल्क काबनिक कार्बन को बढ़ावा देने का एक और तरीका है किसी भी अप्रिय गंद से बचने के लिए बस पहले इसे कंपोस्ट करना सुनिश्चित करें जैविक उर्वरक ऐसे जैविक उर्वरक उपलब्ध हैं जिन में खाद युक्त पौधो जैसे काबनिक पदार्थ होते हैं पोशक तत्वों को बढ़ावा देने के लिए इन्हें आपकी मिट्टी पर छिरका जा सकता है इसलिए मिट्टी में जैविक कार्बन मिलाना उसे स्वादिष्ट व्यंजनों से भरपूर स्वस्थाहार देने जैसा है ये मिट्टी की सनरचना में सुधार करता है, पोधों को बहतर बढ़ने में मदद करता है और आपके बगीचे या खेत को अधिक उत्पादक बनाता है जैविक कार्बन मिट्टी के लिए भोजन के समान है जिस प्रकार हमें स्वस्थ और मजबूत रहने के लिए भोजन की आवश्यक्ता होती है उसी प्रकार मिट्टी को उपजाओ और उत्पादक बनाने के लिए जैविक कार्बन की आवश्यक्ता होती है किसान भाईयों और बहनों जैविक कार्बन मिट्टी के लिए क्यों महत्वपूर्ण है आए जान लेते हैं जैविक कार्बन मिट्टी में रहने वाले बैक्टिरिया और कवक जैसे छोटे जीवों के लिए एक स्वादिष्ट भोजन है जब वे इसे खाते हैं तो वे पोशक तत्व उत्पन करते हैं जिनकी पौधों को वृद्धी के लिए आवश्यक्ता होती है जैविक कार्बन को एक स्पंज के रूप में सोचें यह पानी को सोक सकता है और उसे रोग कर रख सकता है जिससे पौधों के पीने के लिए मिट्टी को नम रहने में मदद मिलती है जैविक कार्बन गोन की तरह कार्य करता है जिससे मिट्टी के कनों को एक साथ चिपकने में मदद मिलती है इससे मिट्टी अधिक स्थिर हो जाती है और कटाव की संभावना कम हो जाती है और मिट्टी की सनरचना में सुधार होता है जब जैविक कार्बन तूटता है तो ये पोशक तत्व छोड़ता है जो पौधों के लिए प्राकृतिक और वरक के रूप में कार्य करता है तो किसान भाये और बहनो सरल शब्दों में कहें तो जैविक कार्बन मिट्टी के पसंदीदा नाश्टे की तरह है जो इसे पौधों के बढ़ने के लिए एक बहतरीन जगह बनाता है इसे सूखने से बचाता है और पौधों को उनके पनपने के लिए आवश्यक पोशक तत्व प्राप्त करने में मदद करता है किसान भाईयों और बहनों आशा करते हैं आज का एपिसोड आपको पसंद आया होगा किसान भाईयों और बहनों वीडियो को लाइक, शेर और चैनल को सब्सक्राइब करना न भूले धन्यवाद